नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। भारत में अगर गठबंधन की राजनीति ना हो रही हो तो समझिए चुनावी प्रक्रिया में कुछ गड़बड़ है, क्योंकि भारत इतना बड़ा विशाल देश है कि गठबंधन होना बहुत जरूरी है और इसकी सबसे बड़ी मिसाल आपको उत्तर प्रदेश और बिहार में देखने को मिलेगी। तो उसी पर हमसे चर्चा करने के लिए हमारे साथ है प्रमुख संपादक प्रबीर। तो प्रबीर, 2014 में गठबंधन नहीं हुआ, बीजेपी की सरकार, 2017 में बीजेपी की सरकार, लेकिन इस बार BSP और सपा दोनों चीर प्रतिरोधी होने के बावजूद एक दूसरे के साथ आ रहे हैं। आपको क्या लग रहा है कि उत्तर प्रदेश की सरकार किस तरफ बढ़ रही है?
चुनाव के पहले ये जो भविष्यवाणी करना थोड़ा मुश्किल है, पर अगर हम सिर्फ इस बात पे जाएं कि पुराने जो चुनाव हुए हैं, ख़ास तौर से असेंबली के चुनाव जो है, उसके वोट अगर हम जोड़ें सिर्फ SP और BSP का, तब साफ है बीजेपी की 2014 की जो स्वीप थी वो नहीं होने वाला है।
हाँ हाँ।
वो होने का दो वजह था। एक तो है कि 2014 में modi की सितारे कुछ ज़्यादा बुलंद थे, लग रहा था कि वो एम्प्लॉयमेंट देंगे। वहाँ पर वेस्टर्न यूपी में ख़ास तौर से कम्युनल पोलराइजेशन भी था, जिसके वजह से भी एक सेक्शन का वोट उनको मिला था। SP के खिलाफ बहुत सारे चार्जेस थे कि वो मुसलमान परस्त ज़्यादा है, फलाना धमाका। कम्युनल पोलराइजेशन का एक बहुत बड़ा लहर modi के 2014 के चुनाव में था, पर उसके साथ साथ उसका भी ये जो नौकरी देंगे ये सब वायदे थे वादे थे, तो इनके वादों से भी एक उसका चुनाव पर असर था। तो एक तो वो मुझे नहीं लगता वो है। इस वक्त वेस्टर्न यूपी की इस वक्त कम्युनल पोलराइजेशन उतना नहीं है। और दूसरी बात, वहाँ के किसान काफ़ी नाराज़ है बहुत कारणों की वजह से, पर गोवंश की जो समस्या उनको लग रही, इससे काफ़ी बड़ा असंतोष भी किसानों में है।
समस्या, हाँ।
तो इस वजह से SP और BSP की सिर्फ पिछले इलेक्शन की वोट को इकट्ठा करके अगर हम पार्लियामेंट की इलेक्शन में प्रोजेक्ट करें, तब साफ है कि बीजेपी की वहाँ से करीब 40 एक सीट लूज करने की समस्या संभावना है। और वो अगर देखें आप हमारे जो एरिथमेटिक है उसको अगर देखें तो 50 सीट SP, BSP, RLD, RLD का वेस्टर्न यूपी में एक प्रभाव है, तो उसको अगर मिलकर देखें तो 50 सीट उनको जाएगी और 30 सीट बीजेपी को जाएगी। अब सवाल यह है कि modi का फिर पुलवामा, बालाकोट चुनावी मुद्दे बनाने का, ख़ास तौर से सेनाओं को चुनावी दांव पेश पे लाने का जो वो काम कर रहे हैं, जो कि गैर कानूनी है एक हिसाब से, इलेक्शन कमीशन भी पहले कह चुका है, पर अब क्या कहेंगे वो देखना पड़ेगा। तो ये सबसे कोई भी भविष्यवाणी वाणी इस वक्त इतना आसान नहीं है, पर मुझे लगता है कि करीब 40 एक सीट इस वक्त बीजेपी उत्तर प्रदेश में हार सकती है, सिर्फ इसको लेके।
हम्म, लेकिन यही मतलब थोड़ा सा और भी सिनेरियो बदलता है, अगर जैसी स्थितियाँ आप बता रहे हैं कि दो परसेंट का स्विंग हो तो स्थितियाँ और भी गंभीर होती हैं बीजेपी के लिए। गठबंधन छप्पन तक पहुँचता है, पाँच आठ पाँच परसेंट की लगभग आठ परसेंट की स्विंग हो तो चौंसठ तक गठबंधन पहुँचता है।
हाँ, पर अगर विपरीत स्विंग होता है तो अगर कॉम्युनल पोलराइजेशन बढ़ता है तब क्या होगा ये बताना मुश्किल है।
हाँ, हाँ।
तो ये है कि ज़रूर 2014 रिपीट नहीं करने जा रहे हैं, बड़े पैमाने पे पिछले चुनाव के कंपैरिजन में सीट लूज करेंगे, पर वो क्या 40 के नीचे जाएँगे, 30 तक पहुँच जाएँगे, उसके नीचे पहुँचेंगे, ये बताना मुश्किल है। पर 2017 के आदित्यनाथ के चुनाव का अगर हम मापदंड मान लें तब सिर्फ ये अगर तीन पार्टियों के वोट को इकट्ठा करें तो बीजेपी करीब कम से कम 40 से ज़्यादा सीट लूज कर रही है। तो ये हमारे सामने है, करीब कितना सीट लूज करेगी, करीब 45 सीट वो लूज करेगी तब यूपी में। तो एक बहुत बड़ा संख्या है, होगा नहीं होगा, क्या स्विंग होगा वो हम चुनाव के बाद ही इसमें एक्चुअली कॉन्फिडेंस के साथ बात कर सकते हैं।
अब ये देखते हैं कि ये जो ये तो अर्थमेटिक की बात हुई, कहा जाता है कि अर्थमेटिक ठीक है SP BSP का, लेकिन जो केमिस्ट्री वाली बात है उन्नीस सौ तिरानवे के बाद अब आ रहे हैं, दोनों चीर प्रतिरोधी रहे हैं, दोनों के जो वोटर हैं वो जो कोर वोटर है यादव और जाटवों का, वो दोनों से थोड़ा सा चिढ़ता भी है। तो आपको लगता है कि ऐसी स्थिति में क्या वो केमिस्ट्री वाली बात भी निखर कर आएगी और स्थितियाँ बदलेंगी?
ये तो केमिस्ट्री और अर्थशास्त्र और क्या कहते हैं फिजिक्स, ये सब छोड़ दीजिए। सवाल है कि दोनों की अस्तित्व की सवाल है इस वक्त। जिस तरह से अटैक्स है, खास तौर से आदित्यनाथ के सरकार से किसानों पर अटैक है, दलितों पर अटैक है, तो इस पे अस्तित्व की जो सवाल आ गई है, मुसलमानों पे अटैक है, लिंचिंग्स हुए हैं बड़े पैमाने पे, किसानों पे अटैक है, खेत उनकी उजाड़ी जा रही है गोवंश के नाम पे। तो ये सब जो बातें हैं, ये मेरे ख्याल से ये केमिस्ट्री को दे इसका सवाल नहीं आएगा कि चिढ़ किसका कौन से क्वाम के प्रति है। उस तरह से देखें कोई ऐसा क्वाम नहीं है जिसका दूसरे क्वाम के साथ कोई चिढ़ ना हो, ठीक है ना। अब बिहारी यूपी वालों से चिढ़ते हैं, ईस्टर्न यूपी वाले वेस्टर्न यूपी वालों से चिढ़ते हैं, तो ये तो चिढ़ने की राजनीति जो है वो तो चलती रहेगी। पर इस वक्त जो बड़े मुद्दे हैं मेरे ख्याल से ये सब इन सबको ट्रम्प कर जाएगा।
अस्तित्व की लड़ाई में Congress जैसी मुख्य धारा की पार्टी यूपी जैसे राज्य में गठबंधन नहीं करती है और यह फैसला लेती है कि 27 सीटों पर लड़ेगी।
आपको क्या लगता है कि अस्तित्व की लड़ाई को छोड़ करके वो किसी दूसरे तरफ निकल चुकी है?
तो Congress का सोच क्या है वो बताना बड़ा मुश्किल है, पर सिर्फ फिर वापस अरिथमेटिक पे अगर जाए तो अब अरिथमेटिक पे देखेंगे Congress अगर इनके साथ आते तो करीब और चौदह सीट गठबंधन को मिलता, तो इस पे Congress का भी लाभ होता क्योंकि वो पहले ग्यारह सीट की दाबी वो मांग रहे थे, ग्यारह सीट पे दावेदार थे। तो अगर चौदह और सीट गठबंधन के पास जाता जाता तो Congress को भी इस पर लाभ पहुंचाता और जो मुख्य उनकी ऑपोजिशन है, जो सत्तारूढ़ बीजेपी है, वो कमज़ोर होती। तो यूपी में ये अगर साठ के ऊपर सीट इनको गठबंधन को मिलती, भारतवर्ष के राजनीति में एक मोड़ बदलता। पर Congress को इसमें मुझे तो लग रहा है कि ये भी उनकी एक पॉलिटिक्स है कि मुख्य ऑपोजिशन पार्टी कौन हो, ये भी उनके बेसिक सोच में है, एजेंडा में है। इसीलिए उनका कंपटीशन जितना बीजेपी से है, दूसरे ऑपोजिशन पार्टी उनके ज़्यादा उभर के ना आए, ये भी उनका एक कंपटीशन लगता है। इसीलिए SP BSP को यूपी को छोड़ यूपी में छोड़ने का छोड़ने के जगह वो अपना दावी वहाँ पे अपना क्लेम भी कर रहे हैं कि हम भी इस रेस में हैं। पर ये जो है मुझे लगता है कि बहुत ही नैरो माइंडेड एक विचारधारा है और इस चुनाव में ये सही नहीं है, क्योंकि देश के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है और उस चुनौती में Congress की ये भूमिका ख़ास तौर से यूपी में जिसमें अस्सी सीट है, मेरे ख्याल से गलत रहा।
उत्तर प्रदेश की गलियों को छोड़कर हम बिहार में आए तो बिहार में देखते हैं Congress गठबंधन करने में कामयाब है, नौ सीटों पर कहते हैं कि वो लड़ेगी और बीस सीटों पे बीस सीटों पे Rjd हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या लगता है कि बिहार का जो सिनेरियो है क्या वो बदलेगा 2014 के गणित को जिसमें वो 33 सीटें जीत जाते हैं भाजपा?
बिहार में कहना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि बिहार में हकीकत तो ये है कि गठबंधन के बावजूद अरिथमेटिक बहुत अच्छा नहीं है। अरिथमेटिक में बीजेपी अभी भी लग रहा है कि इस वक्त लालू और Congress, ये अगर हम देखें तो उसके बनस्पत नीतीश और बीजेपी का आंकड़े बेहतर होता है। एक तो अरिथमेटिक की बात है इस पे, और दूसरे चीज़ अगर जोड़े कि नीतीश कई बार इधर से उधर आया है, उधर से फिर उधर आया है, इसको देखते हुए नीतीश शायद कुछ अपना वोट शेयर लूज कर सकता है। और लालू को जेल में डालना बहुत अच्छा नहीं हुआ बीजेपी और लालू, बीजेपी और नीतीश के लिए। लाल लालू अभी भी बिहार में जनप्रिय है, चाहे लोग उसके खिलाफ हो ना हो, पर उसके प्रति एक लगाव तो है। तो इसीलिए उनको जेल में डालना मेरे ख्याल से इतना उतना अच्छा नहीं रहा उनके लिए। तो बिहार में कुछ स्विंग हो सकता है, पर एरिथमेटिक जो है यूपी के तरह अच्छा नहीं है गठबंधन के लिए, और इसीलिए Left का अगर सामूहिक रूप से Left साथ में आता तो शायद ज़्यादा फ़ायदा होता।
क्योंकि उनके पास पाँच से आठ परसेंट वोट अलग अलग जगहों पे है।
जगहों पर है।
पर यहाँ पर समझौता सिर्फ़ एक सीट में कुछ सीट एडजस्टमेंट के आरा के पीछे हुआ है, दूसरे जगहों पर नहीं हुआ है, वो मेरे ख्याल से कुछ हद तक उनको हानि पहुंचाएगी।
आरा की जी सीट पर बस वो है। इस मतलब पूरी दौड़ में बेगूसराय की जो सीट है जहाँ पे हमारे कन्हैया लड़ रहे हैं मतलब इस पे कहा जा रहा है कि कन्हैया को लेकर के कि ये मीडिया के द्वारा उपज किए हुए नेता हैं, लेकिन एक ये भी है कि भाई ये विपक्ष की एक बुलंद आवाज़ के तौर पर भी दिखते हैं युवाओं की तरफ से। तो आपको क्या लगता है कि बेगूसराय से अगर ये चीज़ें निकलती हैं, बेगूसराय अगर कन्हैया वामपंथी दल जीतते हैं तो स्थिति कुछ बदले?
देखिए, बेगूसराय में Rjd का एक सशक्त कैंडिडेट रहा है। पिछले चुनाव में भी उनके वोट आए हैं काफ़ी। सीपीआई के उसके बनस्पत बेगूसराय में उससे कम वोट आए थे, यह हकीकत है। अब सवाल है कि आप जो कह रहे हैं कि कन्हैया जेएनयू के इस संघर्ष के दौरान एक युवाओं का एक सशक्त वॉइस के रूप में, चेहरा के रूप, जाने माने चेहरा के ना रूप में देश में उभरा है।
चेहरा, हाँ,
और ये भी है कि वो जो जब बोलते हैं मास उनका जो प्रचार में जो मीडिया की अपील जो आप कह रहे हैं वो भी है, पर ऐसे नहीं बना है कि मीडिया ने इनको बनाया है।
करिए, हाँ।
मीडिया जेएनयू के बारे में काफ़ी अब जानते ही हैं, बहुत ही नेगेटिव हुआ करते थे, पर कन्हैया की वो जेल से छूटने के बाद जो उन्होंने भाषण दिया था, उससे एक बहुत बड़ा प्रभाव देश के आम जनता पे पड़ा, ख़ास तौर से लिबरल किस्म का जो इंसान है उन पर उन पर पड़ा। तो एक हिसाब से Left लिबरल सेक्शन जो मिडिल क्लास में है वो कन्हैया के प्रति एक हमदर्दी रखती है, और इसके साथ साथ वो एक ऐसा वॉइस है जिससे किसान भी आइडेंटिफाई करता है, दूसरे लोग भी आइडेंटिफाई कर पाते हैं, वो एलिट नज़र नहीं आते, वो भी एक चीज़ है। पर चुनावी दांव पेश में दूसरी बात निकल के आती जो Congress कर रही है, एक हिसाब से वो लालू और तेजस्वी भी कर रहे हैं कि हम अपने लिए एक प्रॉब्लम क्यों खड़ा करें। कन्हैया अगर नेता बन के एक बिहार में उभर के आएगा तो भविष्य में हमारे लिए भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो देखिए चुनाव, ये जो चुनावी दांव पेश हो रहे हैं कि हम ऑपोजिशन बने बीजेपी की, पर ऐसा ना बने कि और एक ऑपोजिशन हमारे लिए भी खड़ा हो जाए। जो Congress के बारे में मैं कह रहा था यूपी में, यहाँ पर कन्हैया के बारे में भी एक सोच यहाँ से निकलती है। दूसरी बात है कि Rjd के अंदर, Congress के अंदर भी ये प्रॉब्लम है, लोगों के बैठाने की ताकत है क्या? अगर नहीं बैठा पाते हैं, वो खुद लड़ते हैं अपने इंडिपेंडेंट घोषणा करके, और इन पार्टियों में ये प्रॉब्लम है, तब क्या होता? तो ये सब देखते हुए कि Rjd का ये जो राय हुआ कि हम ये सीट बेगूसराय नहीं छोड़ेंगे और कहीं लड़ ले, मेरे ख्याल से सबके लिए हानिकारक होगा। पर ठीक है, देखते हैं।
एक अंतिम सवाल बनता है, जिस तरह से क्षेत्र, यहाँ पे एक क्षेत्रीय दल को लेकर के बनता है कि क्षेत्रीय दलों का विजन कभी राष्ट्रीय स्तर का नहीं होता है, वो हमेशा क्षेत्र तक सीमित होती हैं। लेकिन जो वामपंथी दलों का विजन है वो राष्ट्रीय नहीं, मतलब मानवता तक को लेकर होता है। उनका विजन बहुत विस्तृत फलक का भी होता है और वो देखा भी जाता है कि एक विपक्ष की वो मतलब कारगर भूमिका निभाते हैं, हर दौर में निभाते चले आते हैं। तो आपको लगता है कि जिस तरह से Congress सोच रही है दीर्घकालिक लेकर के, उसको ये भी कहा जाता है कि Congress दीर्घकालिक सोच रही है कि उसे एक विपक्ष बना रहना है, तो आपको लग रहा है कि जहाँ पर बिहार जैसे राज्य में जहाँ पर अच्छा खासा वोट है वामपंथी दलों का, तो क्या मतलब क्या इनको भी एक बहुत बड़े विजन के तौर पर सोच के आगे नहीं बढ़ना चाहिए?
देखिए, विजन तो ठीक है, पर आगे बढ़ने के लिए और भी कुछ अनुकूल चीज़ें होनी चाहिए। और इस वक्त जो वामपंथी ताकतों की कमज़ोरी रही है वो भी है कि विश्व स्तर पे जिस तरह से अर्थ अर्थनीतिक बदलाव हो रहा है, उससे एम्प्लॉयमेंट हो, लेबर मूवमेंट हो, जो पुराने वामपंथी मूवमेंट के स्तंभ हुआ करता था उस पर कमज़ोरी है। तो उसको और एक दिन हम उसके चर्चा करेंगे। पर मुख्य बात ये कहना चाहेंगे, वामपंथी ताकतों की भारतवर्ष के राजनीति में एक अलग भूमिका रहा है। एक हिसाब से एक कॉन्शियस कीपर के तौर पे एक सेकुलर लिबरल डेमोक्रेसी की जो बात होती है, बुर्जुआ पार्टीज ने इनको नहीं निभाया, बल्कि Left एक वो वॉइस रहा है कि सेकुलर डेमोक्रेसी जो आम जनता के लिए हो, जो आज़ादी में जो वादे थे कि हम आम जनता के लिए हम आज़ादी मांग रहे हैं, तो उसके लिए कॉन्शियस कीपर राजनीति में रहे हैं और आज भी वो भूमिका उनकी जारी है। पर कैसे उनकी, मैं कहूँगा कि चुनावी शक्ति कैसे उससे बढ़े, ये उनके लिए चुनौती है। और ये चुनौती अगर बहुत दिन आगे तक वो नहीं पूरा कर पाएंगे तो वो वॉइस भी धीरे-धीरे इतना उभर के जनता के सामने नहीं आएगा। हकीकत ये है कि जनता भी चुनाव के वक्त पे कौन जीतता है उसी के ऊपर जाता है, कौन जीत सकता है उसी के ऊपर जाता है। वो गोल्ड मेडल है पर कोई सिल्वर और कांस्य पदक जो है वो नहीं है चुनाव में, जो कहते हैं ना first past the post system में एक ही मेडल है। इसीलिए दूसरे तीसरे चौथे ताकतों का ताकत रहने के बावजूद भी चुनाव में इतना उभर के नहीं आते। ये भी Left के लिए बिहार जैसे प्रांतों में प्रॉब्लम या चैलेंज के रूप में है।
शुक्रिया प्रबीर हमसे बात करने के लिए बिहार और उत्तर प्रदेश की राजनीति में। प्रबीर ने बहुत अच्छी बात कही कि चुनौती है, चुनौती बहुत खतरनाक है। यूपी बिहार में देखिए आगे क्या होता है, हमने जो प्रोजेक्ट करना था वो कर दिया। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।